कि अच्छाइब दोफ्तों हमारे यूटूब चैनल घरी लूप आए में आप सभी का हर दिख्वागत है आज तो टॉपिक आपके लेकर आया हूं नवरात्री के विशेश टॉपिक है दोस्तों नवरात्री में विशेश फलहारी वेंजन पॉस्टिक और लाजवाब मीठिम मखाने यहां दोस्तों अक्सर लोग आलू और मुंफली दाने वगारा तो खाते हैं लेकिन आज मैं आपको एक विशेश फलहारी बताने वाला हूं अगर आप जाना चाहते हैं तो हमार दोस्तों हमारे यूटीब चैनल घरील उपायतरों सब्सक्राइब कर लें आते हैं अपने टापिक पर नौरात्री में विशेश फलहारी वेंजन पॉस्टिक और लाजवाब मीठे मखाने हैं नौरात्री में मा नौ दिन उपवास नौरात्री में नौ दिन का उपवास में भी ज्यादतर वेंजन आलू साबुद दाने और मुंफली दाने से बनते हैं आये इन इस नौरात्री पर बनाते हैं कुछ खाश विशेश वेंजन और हम आपको बताते हैं इसके लिए क्या क्या सामागर चाहिए 200 ग्राम शक्कर आधा सूखा नारियल और दो बड़े च को घी में भून ले अब सूखे नारियल के गुले को पतले पतले लंबे टुकले में काटकर गरी तयार करें इसके इन्हें भी हलका सा भून ले ततप्षण कड़ाई में शक्कर और थोड़ा सा पानी डाल कर चासनी बना ले जब चासनी का तार ठीक पकासे हो जाए तब इसमें माखाने वनारियल की गरी डालकर बराबर से चलाते रहें और जब गाढ़ा हो जाये तो आज को बंद कर दे अब इसे अच्छी तरह मिलाएं वह बड़े बरतन में फैला कर रख दे जब यह ठंडा हो जाये तब इसे निकालकर एक एयर टाइट डिब्बे में भर पूर लाएं तो दोस्तों आशा करता हूं मेरे द्वार दी गई यह जानकारी आपको अच्छी लगई होगी और आप भी इस मिठी और लाजवाब पॉस्टिक माखाने को बनाकर जरूर सेवन करेंगे और मा का आशिरवाद पाएंगे और दोस्तों अगर आपके मन में कोई कोई भी इस वीडियो स्वाल चल रहा हो या फिर बनाने कोई दिक्कत आ रही है तो हमें कमेंट बॉक्स में लेकर बताना ना भूले और हम इसका सॉलूशन देंगे आपको और अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ है तो इसे लाइक को शेयर करना ना भूले और दोस्तों आपको बता दो अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल घरीलू उपाय अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों इसे तो इस चैनल पर हम आपके लिए आपके लिए आपके लिए असके इसके टिप्स और एस विपाय लेकर आते रहते हैं जो आपके जियों को सरव दोस्तों में बनाने बहुत ही कारगा साबित होते हैं तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल घरीलूप है तो सब्सक्राइब कर ले मिलते हैं एक लिए वीडियो में ऐसे एक्साइटन टॉपिक से साथ नमस्कार दोस्तों